वतन पर जो फिदा होगा अमर ओ नौजवां होगा, रहेगी जब तक दुनिया ये अफसाना उसका बयां होगा। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का S1 coaching center में। friends, आज के दिन हमारा देश जो है आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ मना रहा है, ठीक है। तो इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं वो और जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं तो आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि 15 अगस्त 2021 को स्वतंत्रता दिवस independence day की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो ये जो है 75वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है इस बार, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या क्या है। तो 15 अगस्त 1947 को हमारा देश भारत अंग्रेजों से पूरी तरह आजाद हुआ था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा देश का संविधान बनकर तैयार हुआ था और 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था। इसीलिए हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है कि स्वतंत्रता दिवस यानी independence day 15 अगस्त को तिरंगे झंडे का ध्वजारोहण जो है वो कौन करता है? तो 15 अगस्त के दिन जो है तिरंगे झंडे का ध्वजारोहण जो है वो भारत के प्रधानमंत्री करता है, ठीक है। चलिए इसके बारे में कुछ और भी चीज जान लेते हैं। जैसे देखिए, स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त के दिन राज्यों के मुख्यमंत्री झंडा फहराते हैं। सभी राज्यों में जो है वो वहां के मुख्यमंत्री झंडा फहराते हैं। और 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के अवसर पर भारत के राष्ट्रपति झंडा फहराते हैं। और 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के अवसर पर राज्यों के राज्यपाल झंडा फहराते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में कुल कितने प्रकार के राष्ट्र अवकाश मनाया जाता है? तो भारत में कुल 3 प्रकार के राष्ट्र अवकाश मनाया जाता है। चलिए जानते हैं कौन कौन। देखिए, भारत में कुल 3 प्रकार के राष्ट्र अवकाश मनाई जाती है। कौन कौन? तो 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के रूप में, फिर 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के रूप में, और फिर 2 अक्टूबर गांधी जयंती के रूप में। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के वर्तमान राष्ट्र ध्वज का डिजाइन जो है वो किसने तैयार किया था? तो भारत के वर्तमान राष्ट्र ध्वज का डिजाइन जो है वो पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था। किसने? पिंगली वेंकैया ने। तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसके बारे में। तो हर वर्ष 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की जयंती भी मनाया जाता है। कब? 2 अगस्त को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के राष्ट्र ध्वज की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात जो है वो कितना है? तो देखिए, ये जो तिरंगे झंडे है भारत का, ये जो लेंथ है ये है 3 और ये ब्रेथ है ये 2, मतलब यानी कि 3 और 2 के रेशियो में राष्ट्र ध्वज का बंटा हुआ है, यानी कि ऑप्शन सी का इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। देखिए, देश के तिरंगे के नाम के स्वरूप 3 अलग अलग रंगों की पट्टियां होती है, जिसमें सबसे ऊपर केसरिया, फिर सफेद और सबसे नीचे हरे रंग की पट्टी होती है। झंडे के बीच में सफेद पट्टी पर नीले रंग का अशोक चक्र होता है, जिसमें 24 तिलियां होती है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में तिरंगे झंडे में चरखे की जगह अशोक चक्र कब अस्तित्व में आया? तो ये आया 22 जुलाई 1947 को, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत के अलावा निम्न में से कौन सा देश 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है?
तो देखिए, रिपब्लिक ऑफ कांगो, उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया, बहरीन, लिंकटेस्टीन, तो इसमें जितने भी पांच देश हैं, कुल पांच देश भारत के अलावा अलावा 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है, यानी कि उपयुक्त सभी इसमें ऑप्शन एफ जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हर वर्ष राष्ट्र झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो हर वर्ष राष्ट्र झंडा दिवस जो है वो 22 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए, स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू थे। ऑप्शन बी क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए और भी कुछ जान लेते हैं कि स्वतंत्र भारत के और भी कैबिनेट मंत्री कौन कौन थे। देखिए, स्वतंत्र भारत के सबसे पहला प्रधानमंत्री कौन था? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। और गृह मंत्री, सूचना व प्रसारण मंत्री कौन थे? तो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। खाद्य एवं कृषि मंत्री कौन थे? तो ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और ये भारत के पहले राष्ट्रपति भी बने थे। फिर शिक्षा मंत्री कौन थे सबसे पहला? तो थे डॉक्टर अबुल कलाम आजाद। फिर रेलवे व परिवहन मंत्री कौन थे सबसे पहला? तो ये थे डॉक्टर जॉन मथाई। फिर विधि मंत्री कौन थे सबसे पहला? तो ये था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। फिर श्रम मंत्री कौन था सबसे पहला? तो जगजीवन राम था। फिर स्वतंत्र भारत का पहला रक्षा मंत्री कौन था? तो ये सरदार बलदेव सिंह था। पहला स्वास्थ्य मंत्री कौन था? राजकुमारी अमृता कौर थी। पहला वाणिज्य मंत्री कौन था? तो सी एच भाभा। और पहला संचार मंत्री कौन था? तो था रफी अहमद किदवई। और पहला वित्त मंत्री कौन था? तो था आर के शनमुखम सेट्टी। और पहला उद्योग व आपूर्ति मंत्री कौन था? यह था डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। और कार्य खान एवं उर्वरक मंत्री कौन था? तो यह था पी एन गाडगिल। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता कौन है? तो राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। भारत के राष्ट्रगान जनगण मन का अंग्रेजी अनुवाद रविंद्रनाथ टैगोर ने मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के नाम से किया था। राष्ट्रध्वज पहली बार 26 जनवरी 1911 को कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था, ठीक है। उसके बाद संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को इसे राष्ट्रगान के रूप में अपना लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत के विभाजन की घोषणा किस अंग्रेज ने किया था? तो ये किया था लॉर्ड माउंटबेटन ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है कि स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये था सी राजगोपालचारी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत के एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे सी राजगोपालचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यह कथन किसका है? एक ध्वज न सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। यह कथन पंडित जवाहरलाल नेहरू का है। ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का राष्ट्रगीत कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम है, ठीक है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जान लेते हैं। भारत के राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे। कौन थे? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सुप्रीम कोर्ट में किस अनुच्छेद के तहत ध्वजा फहराने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद उन्नीस ए में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग कुछ आज़ादी से जुड़े कुछ प्रमुख नारे के बारे में देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला है कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा किसका है? तो यह बाल गंगाधर तिलक का। उसके बाद है इंकलाब जिंदाबाद, ये किसने दिया था? ये दिया था भगत सिंह ने। फिर उसके बाद है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये किसने दिया था? ये दिया था इकबाल ने। उसके बाद है आराम हराम है, ये नारा किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। फिर है कि मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के कफन की कील साबित होंगे, ये नारा किसने दिया था? ये दिया था लाला लाजपत राय ने। नेक्स्ट है करो या मरो, ये नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। फिर है मरो नहीं मारो, ये नारा किसने दिया था? ये दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने। उसके बाद है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये नारा किसने दिया था? ये दिया था राम प्रसाद बिस्मिल ने। फिर है भारत छोड़ो, ये नारा किसने दिया था? ये दिया था महात्मा गांधी ने। उसके बाद है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, ये नारा दिया था श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। उसके बाद है दिल्ली चलो, ये नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। उसके बाद है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। उसके बाद है दास्तां के हलवे से आज़ादी के सूखे चने कहीं अच्छे हैं, ये नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। फिर है जय हिंद, ये नारा किसने दिया था? ये भी दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। उसके बाद है जय जवान जय किसान और जय विज्ञान, ये नारा किसने दिया था? ये दिया था अटल बिहारी वाजपेयी ने। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग आज़ादी से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते थे मैंने आज के वीडियो में बता दिया है। तो आई होप वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो उसको लाइक करें और दोस्तों के पास शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.